अब मैं आपको ये समझाने वाला हूँ कि methods of solving system of equation, यानी कि एक्स और वाई को किस तरीके से फाइंड किया जाता है when you are having two equations, यानी कि system of equation जब आपके पास बिल्ट हो रहा है तो उसको कैसे रिजॉल्व किया जाता है। There are four kind of methods. अगर हम मेथड्स पे जाएं तो सबसे पहला हमारे पास मेथड क्या है, graphical method, यानी कि आप दोनों इक्वेशंस की लाइंस ड्रॉ करें, ठीक है, और लाइंस दोनों इक्वेशन की अगर लीनियर बन रही हैं तो उसकी बेस पे आप उसको रिजॉल्व करते हैं। सेकंड आपके पास होता है सब्सटीट्यूशन मेथड, यानी कि आप क्या करते हैं, आप एक्स और वाई को लिख लेते हैं और इनकी बेस पे आप सब्सटीट्यूट सब्सटीट्यूट करते हैं, ठीक है। मैं आपको ये भी समझाऊंगा कि किस तरीके से आप सब्सटीट्यूट करते हैं चीज़ों को, यानी कि y को इक्वल करके आप ये काम करेंगे, y equals, फिर आप फोर को इधर ले आएंगे, सो टू एक्स माइनस फोर हो जाएगा। तो जहाँ जहाँ पे y है आप दूसरी इक्वेशन में उसकी वैल्यू पुट करेंगे तो आपके पास सब्सटीट्यूशन मेथड के थ्रू इसका जो रिजल्ट है वो आ जाएगा। सेकंड आपके पास एलिमिनेशन थर्ड मेथड होता है, एंड फोर मेथड्स is कि आप कोई मैट्रिक्स मल्टीप्लिकेशन, सब्सट्रैक्शन या डिटर्मिनेशन वगैरह, डिटर्मिनेंट वगैरह की बेस पे चार मेथड्स को यूज़ करके अपने पास system of equations ले आते हैं। बाकी जो मेथड्स हैं वो इन्हीं के अंदर आते हैं। अब हम बारी बारी देखेंगे कि किस तरीके से हमारे पास ये चारों के चारों मेथड्स जो हैं वो यूटिलाइज होते हैं। होपफुली आपके पास जो मैंने आपको कल एक चीज़ दिखाई थी, ये इस तरीके से डेस्मोस की वेबसाइट ये ओपन होगी, ठीक है। तो डेस्मोस की वेबसाइट के ऊपर अगर आप जाएं तो यहाँ पे आपके पास ये इक्वेशंस लिखी हुई हैं। एक इक्वेशन मैंने लिखी है, मैं वही एग्जांपल लेके आता हूँ जो हमारे पास लिखी हुई है, and then we will see कि ये हमारे पास किस तरीके से जो है मेथड वो काम करता है। से फॉर एग्जांपल मेरे पास एक इक्वेशन है, एक एग्जांपल मैं यहाँ पे लिखता हूँ जो मेरे पास ओरिजिनली भी पड़ी हुई है। इसको मैं बोलता हूँ जनाब x plus y is equal to ten. ये मैंने एक इक्वेशन लिखी तो मेरे पास कुछ इस तरीके से ये आ गया, x plus y is equal to ten. मैं अब दूसरी इक्वेशन लिखता हूँ, two x minus y is equal to three. ये जो इक्वेशन हमारे पास हमने लिखी, अगर आप गौर करें तो ये दोनों इक्वेशन ग्राफिकली हमें कुछ बता रही हैं। ग्राफिकली हमें क्या बता रही हैं, we can have a look into that, और इस बेस पे हम इसको रिजॉल्व कर सकते हैं, ठीक है। अब ग्राफिक मेथड के अंदर होता क्या है कि इसके अंदर आप प्लॉट करते हैं ईच इक्वेशन को, यानी कि ये दो लाइंस जो आपके पास ड्रॉ हुई हैं। अब इस इक्वेशन को आप बर्ड आई ओवरव्यू से देखते हैं, समथिंग लाइक this. अब आप अगर गौर करें आपके पास कितने पॉइंट्स आ रहे हैं, अगर इस इक्वेशन को देखें तो पहला पॉइंट आपके पास ये है जहां पे ये दोनों इक्वेशंस जो हैं वो एक दूसरे के साथ टच कर रही हैं, और अगर ये वाला पॉइंट एग्जैक्टली आपके इस पॉइंट पे आए जो वेक्टर स्पेस का एक पॉइंट है, then we can easily resolve this, ठीक है। और हम इसकी बेस पे अंदाज़ा लगा सकते हैं कि x की वैल्यू उस वक्त क्या होगी। अगर नहीं वहां पे आता then we can also have an idea. अब दूसरी साइड पे अगर जाएं, ये हमारे पास x intercept है और ये y intercept है। इसी तरीके से ये पहली इक्वेशन का ये y intercept है, ये x intercept है। अब इस पे हम गौर करते हैं कि हमारे पास किस तरीके से ये हमें सोल्यूशन प्रोवाइड कर सकती है। अगर आप गौर करें इन दोनों इक्वेशंस के अंदर जो हमारे पास एक पॉइंट आ रहा है, दिस पॉइंट, ठीक है, इसकी बेस पे हम फाइंड आउट कर सकते हैं कि यहाँ पे x की वैल्यू कितनी है और y की कितनी है। से फॉर एग्जांपल अगर x की भी 5 है और y की भी 5 है तो हम यहाँ पे अंदाज़ा लगा सकते हैं कि वैल्यूज़ यहाँ पे किस तरीके से हम राइट डाउन करेंगे x और y की वैल्यूज़, ठीक है। से फॉर एग्जांपल यहाँ पे आती है x, जब x आपके पास 5 है तो y कितना है, तो इस बेस पे आप यहाँ पे वैल्यूज़ जो है वो फाइंड आउट कर सकते हैं ग्राफिकल मेथड के अंदर। अगर हम ग्राफिक मेथड को और थोड़ा सा एक्सपेंड करें then we can have another idea कि किस तरीके से हमारे पास ये, ये चार पॉइंट्स इन वैल्यूज़ को बताते हैं। तो होपफुली आपने ये असाइनमेंट के अंदर देखा होगा कि किस तरीके से ये चार के चार पॉइंट्स जो हमें हेल्प आउट करते हैं। से फॉर एग्जांपल आपने दो इक्वेशंस को यहाँ पे ड्रॉ किया, इनका एक इंटरसेक्शन पॉइंट है जहाँ पे ये दोनों मिल रही हैं, और दूसरा आपके पास एक्स इंटरसेप्ट और वाई इंटरसेप्ट है। इन चार पांच पॉइंट्स की इंफॉर्मेशन की बेस पे हम ग्राफिकल जो, अ, मेथड है उसकी बेस पे इक्वेशंस को रिजॉल्व कर लेते हैं। लेकिन यूजुअली ये मेथड जो है ये काम का नहीं साबित होता because you don't have every time, um, uh, sequence of equation और आप इस तरीके से इसको रिजॉल्व भी नहीं कर सकते। हम क्या करते हैं फिर, अगर इस तरीके से रिजॉल्व नहीं कर सकते तो हम ग्राफिकल इक्वेशन को किसी फॉर्म के अंदर कन्वर्ट करते हैं, और वो कौन सी फॉर्म होती है मैं भी आपको बताता हूँ। आप अपनी ग्राफिकल इक्वेशन को इंटरसेप्ट फॉर्म के अंदर कन्वर्ट करते हैं, अपनी इक्वेशंस को इंटरसेप्ट की फॉर्म के अंदर कन्वर्ट करते हैं। इंटरसेप्ट की फॉर्म क्या होती है अभी देखते हैं इसको। आप क्या करते हैं, अपनी जो इक्वेशन है आपकी उसको इस फॉर्म में लिखते हैं, y is equal to m x plus b, ठीक है। अब अगर आप यहाँ पे गौर करें, अ, यहाँ पे हमारे पास जो y, अ, सॉरी, जो b है ना, b हमारे पास है y intercept, b is y intercept, ठीक है, b हमारे पास y intercept है ये वाला, और जो हमारे पास m है ये स्लोप है, और ऑब्वियसली x हमारे पास वेरिएबल है। तो हम ये कह देते हैं slope of x plus y intercept, ठीक है। तो जब आप इस इक्वेशन के अंदर चीज़ों को लिखते हैं तो आपके पास क्या होता है, y की वैल्यू आ जाती है। तो इस तरीके से आप y की वैल्यू जो है उसको फाइंड आउट कर सकते हैं। अब यहाँ पे y इंटरसेप्ट क्या है, लेट्स सी, उसी अपनी, अ, जो स्क्रीन है उस पर वापस जाते हैं। ओके, हियर यहाँ पे y इंटरसेप्ट क्या आ रहा है हमारे पास, अगर आप गौर करें, एक तो हमारे पास इस इक्वेशन का y इंटरसेप्ट आ रहा है और दूसरे पास हमारे पास ये वाली इक्वेशन का y इंटरसेप्ट आ रहा है। अब हमें ये पता लगाना है कि किस इक्वेशन का y इंटरसेप्ट हम देखेंगे। तो ये आपकी असाइनमेंट भी थी, आप में से कोई बताना चाहेगा कि किस इक्वेशन का हम y इंटरसेप्ट यहाँ पे देखेंगे? हाँ जी, किस इक्वेशन का आप y इंटरसेप्ट देखने वाले हैं?
चलें, मीनवाइल आप इस चीज़ का आंसर देते हैं तो मैं आपको दो और पॉइंट्स पहले बता देता हूँ साथ में, फिर आपको क्लियर हो जाएगा। हमने क्या करना होता है, कोई भी इक्वेशन है, मैंने आपको बताया आपने उसको y की फॉर्म में लिख देना होता है, ठीक है। आपके पास जो स्लोप है एम एक्स प्लस बी, इसकी फॉर्म में आपने इक्वेशन को लिख देना होता है। सेकंड, आपके पास एक और चीज़ आती है, आपने दो लाइनों को ड्रॉ किया है। से फॉर एग्जाम्पल एक लाइन जो है वो इस तरीके से ड्रॉ हुई है, दूसरी इस तरीके से हुई है। अगर दोनों लाइनों का लाइक दिस ऐसा सिनेरियो हो कि आपके पास नो इंटरसेक्शन, यानी कि वो कहीं पे भी इंटरसेक्ट नहीं कर रही, यानी कि वो एक दूसरे के पैरेलल हैं, ठीक है, वो एक दूसरे को इंटरसेक्ट नहीं कर रही, तो इसका मतलब यही होगा पैरेलल है। अगर ये दोनों इंटरसेक्ट नहीं कर रही, नो इंटरसेक्शन है, देन हमारे पास कोई भी सोल्यूशन ही नहीं होगा इस चीज़ का, हम सिस्टम ऑफ इक्वेशन को रिजॉल्व ही नहीं कर सकते। पहली चीज़ तो ये नो सोल्यूशन। मिसाल के तौर पे अगर दोनों लाइनें पैरेलल हो जाती हैं तो हम इसको रिजॉल्व नहीं कर सकते। इस केस में हमारे पास इंटरसेक्शन आ रहा है, दोनों लाइनें पैरेलल नहीं हैं। अगर आप गौर करें ये हमारे पास इंटरसेक्शन आ रहा है। So this is why if we go back to our screen, तो यहाँ पे चेक करें हमारे पास ये सिनेरियो नहीं है, हमारे पास एक इंटरसेक्शन आ रहा है which is somewhere like this, ठीक है, ये इंटरसेक्शन आ रहा है। अगर इंटरसेक्शन हमारा आएगा, ये जो इंटरसेक्शन है इसके जो कोऑर्डिनेट्स हैं ना, they can help us to find the solution, find the solution. कैसे, वो अभी हम देखते हैं, ठीक है। और अगर हमारे पास दोनों लाइनें एक दूसरे के ऊपर हों, यानी कि मैं एक लाइन ऐसे बना रहा हूं और दूसरी जो ब्लू वाली है एग्जैक्टली इसी के ऊपर आ जाए, तो बेसिकली आपके पास इन्फिनिट सॉल्यूशंस हैं, कुछ भी पॉसिबल है इसके अंदर। इन्फिनिट सोल्यूशन क्यों? क्योंकि जहां पे x की वैल्यू कोई भी ली जा सकती है वहां पे y की भी कोई भी ली जा सकती है। तो आपके पास मैनी सोल्यूशन यानी कि इन्फिनिट सोल्यूशंस आ जाते हैं x और y के। हमारे पास मोस्टली ऐसा नहीं होता, हमारे पास मोस्टली ये वाला सीन आता है जिसकी बेस पे हम इंटरसेक्शन की बेस पे लीनियर इक्वेशंस को सॉल्व कर सकते हैं। ठीक है, एक प्रॉब्लम मैं आपके सामने रखता हूं, देन हम उसको रिजॉल्व करते हैं। यहाँ पे आप गौर करें, हमारे पास एक प्रॉब्लम है, इसको हम रिजॉल्व करते हैं and then we will see कि किस तरीके से ये दोनों प्रॉब्लम्स जो है हमारी, ये इक्वेशन जो है वो हमारी रिजॉल्व होगी। फॉर एग्जाम्पल हमारे पास एक इक्वेशन है y is equal to two x plus one. ठीक है, अगर आप गौर करें ये इसकी पहली फॉर्म क्या थी, टू एक्स प्लस नहीं two x minus y, two x minus y is equal to minus one. ठीक है, तो ये हमारे पास इस फॉर्म से हमने इस फॉर्म के अंदर कन्वर्ट कर दिया फॉर नाउ, जस्ट इमेजिन। ठीक है, सेकंड हमारे पास दूसरी क्या चीज है, y is equal to minus x plus three. ये हमारे पास दो इक्वेशन है, मैं इसको अभी के लिए मिटाता हूं, then we will understand clearly कि हमारे पास ये दो इक्वेशन है। अब इन दो इक्वेशंस को हमने रिजॉल्व करना है। सो पहला स्टेप हमारा क्या होगा, जब हमारे पास दो इक्वेशन लिखी गई हैं, हमने सबसे पहले क्या करना है, convert to slope intercept form. ये वाली जो चीज है इसको हम कन्वर्ट करते हैं स्टेप वन में, convert to slope intercept form. Slope intercept form क्या होती है, मुझे एक बात बताएं, y इंटरसेप्ट हम कब कैसे फाइंड आउट करते थे, अगर आपको याद हो। Y इंटरसेप्ट फाइंड करने का मैंने आपको तरीका पिछले लेक्चर में बताया था, अगर आपको याद है तो प्लीज मुझे बताइएगा किस तरीके से होता था। जब y इंटरसेप्ट हमारे पास तब आता है जब x जीरो हो, सेम हमारे पास x इंटरसेप्ट तब आएगा जब हमारे पास y is equal to zero होगा। इसका मतलब ये हुआ जब x जीरो है तो y is equal to one है, समथिंग लाइक दैट। और अगर y जीरो, y, जो हमारे पास y अगर सॉरी ये जीरो लिखना था, अगर ये y जीरो है तो x हमारे पास समथिंग लाइक दैट, ये हमारे पास कोई और इंटरसेप्ट जो है हमें दे सकता है। फॉर एग्जाम्पल वो पॉइंट फाइव का हो गया, ठीक है। सो ये हमारे पास x इंटरसेप्ट होगा, ये हमारे पास y इंटरसेप्ट होगा, ठीक है। सो मतलब ये हुआ, अगर हम एक, उसी इक्वेशन पे जाएं, आपको जस्ट समझाने के लिए मैं यहाँ पे ये जो सोल्यूशन है हमारा उसकी इक्वेशन रखता हूँ यहाँ पे, and then we will understand clearly. मैं ये दोनों इक्वेशंस को रिमूव कर रहा हूँ। यहाँ पे मैं पहली इक्वेशन लिखता हूँ y is equal to two x plus one, और दूसरी इक्वेशन मैं यहाँ पे लिखता हूँ y is equal to minus x plus three, ठीक है। अगर अब आप गौर करें यहाँ पे हमारे पास इसका भी इंटरसेप्ट आ रहा है और इसका भी हमारे पास इंटरसेप्ट आ रहा है, ठीक है, वन एंड पॉइंट फाइव। अगर आप पहली इक्वेशन को देखें तो जहां पे हमारे पास x ज़ीरो है यानी कि y इंटरसेप्ट, मैं इसको और भी जूम इन करता हूं आपको अब क्लियर होगा। लेट्स सी, हम्म, यहाँ पे ये देखें, ये हमारे पास ब्लू लाइन को आप देखें, मैं ग्रीन वाली को अभी बंद करता हूं। यहाँ पे गौर करें, हमारे पास जब y ज़ीरो, अ, x ज़ीरो है तो हमारे पास y वन आ रहा है, यानी कि इस इक्वेशन का ब्लू वाली का, पहली वाली का इंटरसेप्ट वन है, y इंटरसेप्ट, और उसी का x intercept minus point five है। ये किस तरीके से आता है वो आप देखते हैं। आपको भी पता है कि जब हमने इंटरसेप्ट फाइंड आउट करने होते हैं तो हम दूसरी चीज़ों को ज़ीरो रख लेते हैं। से फॉर एग्जांपल मैं जिस इक्वेशन की बात कर रहा हूं इस वक्त, that is y is equal to two x plus one. अब हम इसका x और y इंटरसेप्ट फाइंड आउट करते हैं, y is equal to two x plus one. हमने जब y इंटरसेप्ट फाइंड आउट करना है, y इंटरसेप्ट, तो हमारे पास x इज इक्वल टू कितना हो जाएगा, हाँ जी, x इक्वल टू ज़ीरो हो जाएगा, ठीक है, क्योंकि x ज़ीरो होगा तो y पे जाएगी ना वैल्यू। तो x ज़ीरो यहाँ पे रख के देख लेते हैं हमारे पास क्या इक्वेशन आती है, y is equal to two into zero plus one, zero plus one, y is equal to one. इसका मतलब है कि इसका जो y इंटरसेप्ट है that is equal to one. अब इसी इक्वेशन में जब हम x इंटरसेप्ट को फाइंड आउट करेंगे तो हम क्या करेंगे, y को ज़ीरो कर देंगे, ठीक है। So y is equal to two x plus one, यहाँ पे ज़ीरो आ गया, two into x plus one, ये आ जाएगा वन इधर ले आते हैं, टू एक्स उधर रहने देते हैं, तो माइनस वन टू एक्स, और ये one by two by two, ये cancel, x is equal to minus one point two, one by two which is equal to point five. तो अगर अब आप गौर करें जो स्क्रीन पे आपके सामने ये चीज़ नज़र आ रही है, तो यही इंटरसेप्ट आया ना, वन आया इसका y का जब दूसरी ज़ीरो थी, ठीक है, और जब हमारे पास x माइनस पॉइंट फाइव है तो y ज़ीरो होगा, तो ये हमारे पास x और y इंटरसेप्ट आ गया, ठीक है। इसी तरीके से अगर हम दूसरी का y इंटरसेप्ट और x इंटरसेप्ट लें तो ये हमारे पास x इंटरसेप्ट जो है इसका थ्री है और y इंटरसेप्ट भी थ्री है हमारे पास, ठीक है। तो हम दोनों के x और y इंटरसेप्ट जो है वो लिख लेते हैं। ये सिर्फ आपको कैलकुलेशन करने का तरीका इस वजह से बताया because, uh, we did it already, लेकिन ये आपको थोड़ा सा रिपीट करवाना था मैंने ताकि आपको चीज़ें याद रहें। अब हमारे पास दोनों इक्वेशंस के y और x इंटरसेप्ट आ गए हैं, यानी कि इसका जो y और x इंटरसेप्ट है और दूसरी का y और x इंटरसेप्ट है, दोनों लिख लेते हैं हम। तो पहली इक्वेशन है टू एक्स प्लस वन, मैं दोबारा से इक्वेशन लिखता हूँ, y is equal to two x plus one. दूसरी इक्वेशन है हमारे पास y is equal to minus x plus three, ठीक है। और अब इन दोनों के y और x इंटरसेप्ट लिखते हैं। मैं सिर्फ लिखूंगा x int is equal to, इसका हमारे पास x इंटरसेप्ट है माइनस पॉइंट फाइव और y इंटरसेप्ट है इसका जहां पे ये लाइन उसके साथ टकरा रही है दैट इज़ वन। फिर इसका आते हैं दोनों के थ्री थ्री हैं, अगर मैं इसको x इंटरसेप्ट लिखूं तो ये भी थ्री है, y लिखूं तो ये भी थ्री है। आप इसको कैलकुलेट भी कर सकते हैं। हमने पहला स्टेप क्या किया, हमने स्लोप इंटरेक्शन के अंदर चीज़ें जो हैं उनको बना लिया। अब देखें ज़रा, अगर आप गौर करें हमने क्या किया है, हमारे पास जो प्रॉब्लम थी, ठीक है, उसको इस फॉर्म में हम कैसे लेके आए हैं, अगर आप गौर करें, ठीक है। अगर मैं इस इक्वेशन को two x plus two x minus, यानी कि two x minus y is equal to minus one लिखूं तो ये भी वही फॉर्म है, लेकिन हम इसको y के इक्वल ले आए हैं, ठीक है। तो पहले स्टेप में आप इसके अंदर कन्वर्ट करते हैं विच इज ऑलरेडी देयर, दूसरे में आप इंटरसेप्ट फाइंड आउट कर सकते हैं। तो स्टेप वन में आपने दो काम किए हैं जो मैं अभी आपको यहाँ पे लिख के दिखा देता हूँ। पहला काम हमने ये किया है जनाबे वाला, इक्वेशन को y इंटरसेप्ट फॉर्म में लिख दिया, ठीक है, स्लोप वाली फॉर्म जो मैंने आपको पहले बताई थी, y is equal to m x plus b, ठीक है, यही हमने लिखी ना इक्वेशन जो ओरिजिनली हमारी थी। सेकंड हमने इसी स्टेप के अंदर जो काम किया है, x और y इंटरसेप्ट फाइंड आउट किए, ठीक है। और ये कैसे किए हैं हमने, बेसिकली प्लॉटिंग के थ्रू। आप वैसे भी कर सकते हैं, कैलकुलेशन के थ्रू भी, प्लॉटिंग के थ्रू भी। तो क्योंकि ये ग्राफिकल मेथड है इस वजह से ये प्लॉटिंग के थ्रू हमने कर लिया। ये दो काम हमारे पास हो गए। अब अगला काम हमने क्या करना है, स्टेप थ्री ये है कि हमने इंटरसेक्शन पॉइंट ढूंढना है। Find the intersection point. Intersection point क्या है, अब जब आप दोबारा से उस स्क्रीन पे जाते हैं देन यू कैन फाइंड कि ये इंटरसेक्शन पॉइंट है हमारे पास, ठीक है। जब हमारे पास ये इंटरसेक्शन पॉइंट आ जाता है then we can actually see कि हमारे पास एक्स और वाई के सोल्यूशन क्या हैं। अगर आप गौर करें तो यहाँ पे हमारे पास इंटरसेक्शन पॉइंट है point six six seven x है, two point three three y हमारे पास जो है वो वाई है। सो लेट्स फाइंड आउट कि ये किस तरीके से हमारी इक्वेशन को रिजॉल्व करेगा। मैं अपनी स्क्रीन दूसरी पे वापस जाता हूँ हियर, और अब देखते हैं हमने इंटरसेक्शन पॉइंट यहाँ पे फाइंड आउट कर लिया, ठीक है, जो हमारे पास कुछ इस तरीके से आ गया। मैं इसको लिख लेता हूँ अपने पास इंटरसेक्शन पॉइंट को, point six six seven, two point three three, point six six seven comma two point three three. तो ऑब्वियसली पहले वाला एक्स होता है, अगर आपको कार्टेशियन कोऑर्डिनेट का पता है तो x is equal to point six six seven और वाई जो है यहाँ पे टू पॉइंट थ्री थ्री आ गया। तो ये हमारे पास एक्स और y की वैल्यू है इंटरसेक्शन पॉइंट की।
अगर आप गौर करें इंटरसेक्शन पॉइंट का मतलब क्या है? इंटरसेक्शन पॉइंट का मतलब यह है कि दोनों इक्वेशन में जब x की वैल्यू 0.667 होगी उस वक्त y की वैल्यू 2.33 होगी। समझ आ रही बात की? यानी कि ये ऐसा पॉइंट है जहां पे x और y की वैल्यू दोनों इक्वेशंस में सेम होंगी। अंडरस्टैंडेबल? मैं दोबारा रिपीट करता हूं, ये जो इंटरसेक्शन पॉइंट है ये पहली इक्वेशन का भी है which is two x plus one, y is equal to two x plus one, और दूसरी इक्वेशन का भी है which is equal to zero is minus x plus three. ये दोनों इक्वेशन के अंदर अगर आप गौर करें जहां पे ये दोनों लाइनें एक दूसरे को क्रॉस कर रही हैं उस जगह पे आप इंटरसेक्शन पॉइंट पे कह सकते हैं कि ये दोनों वैल्यूज दोनों इक्वेशन के लिए ट्रू हैं। ठीक है, यहां तक समझ आ गई? नहीं आई या आ गई है? और यही हमारा सोल्यूशन होता है। आपके पास यहाँ पे x की वैल्यू भी आ गई है और y की वैल्यू भी आ गई है। सो यूजुअली आप ग्राफ के ऊपर जाके जब आपका इंटरसेक्शन पॉइंट एक चीज होती है, for example let me see, यहाँ पे, यहाँ पे ये आपका सोल्यूशन होता है। अब फिर आप कह रहे होंगे कि ठीक है, अगर यही सोल्यूशन है हमारे पास x और y दोनों का सेम है, तो हमने ये क्यों फाइंड आउट किया था थ्री जीरो, और ये क्यों फाइंड आउट किया y इंटरसेप्ट, और ये क्यों फाइंड आउट किया, और ये क्यों फाइंड आउट किया। इसकी रीज़न ये है कि जब आप इंटरसेप्ट फाइंड आउट करते हैं इसका मतलब है कि जब x की वैल्यू ज़ीरो है उस वक्त y की क्या है, जब y की वैल्यू ज़ीरो है तो उस वक्त x की क्या है, तो उसकी बेस पे आप एक इक्वेशन बिल्ड कर सकते हैं अपने माइंड में। सही है। तो पहला मेथड तो ये हो गया कि जहां पे इंटरसेक्शन पॉइंट आएगा वहां पे हम इसे कहेंगे कि ये हमारा सोल्यूशन है। दिस इज़ वेरी इजी। मैंने इसको थोड़ा सा आपको डिटेल में इस वजह से बताया ताकि आपके माइंड में कॉन्सेप्ट क्लियर हो जाए कि why are we doing this all analysis. समझ आ गई है इंटरसेक्शन पॉइंट की? सिंपल सी बात है यार, जहां पे दोनों चीजें इंटरसेक्ट कर रही हैं इसका मतलब वो दोनों ठीक हैं। चलो मैं एक और मिसाल दे देता हूँ, सादा मिसाल दे देते हैं, कोई मसला नहीं, टेंशन क्यों लेते हो। मैं फैसलाबाद से लाहौर जा रहा हूँ, ठीक है, और एक और बंदा है जो से फॉर एग्जांपल, अ, गोजरा से लाहौर जा रहा है, ठीक है, ये दोनों सिटीज़ हैं, गोजरा, फैसलाबाद से लाहौर। अब होगा क्या, यूजुअली अगर ये दोनों सफ़र कर रहे हैं जीटी रोड से, से फॉर एग्जांपल एक पॉइंट आता है फैसलाबाद से लाहौर जाते वक्त जहाँ पे लोग बैठ के टी पीते हैं, ठीक है, और वो माना वाले के पास है, माना वाला, ठीक है। इसका मतलब ये हुआ कि आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि कोई बंदा गोजरा से चल के मानावाला कब आया और कोई बंदा फैसलाबाद से चल के मानावाला कब आया, ठीक है। तो आप वहाँ से अंदाज़ा लगा सकते हैं कि दोनों के सफ़र करने में कितना फासला है, यानी कि फैसलाबाद से जो बंदा वहाँ पे मानावाले पहुँचा उसका टाइम भी आपके पास आ गया, गोजरा से भी आ गया। अगर दोनों का टाइम आ गया है, से फॉर एग्जांपल जो बंदा फैसलाबाद से मानावाला पहुँचा यानी कि टी वाले पॉइंट पे, ठीक है, उसको लगा है एक घंटा पंद्रह मिनट, ठीक है, एक घंटा पंद्रह मिनट उसे लगा वहाँ तक पहुँचने में, सवा घंटा। और एक जो गोजरा से गया वो पहुँचा है टी वाले पॉइंट पे दो घंटे में, टू आवर्स में। तो यहाँ से आप अंदाज़ा नहीं लगा सकते कि फैसलाबाद से गोजरे का डिस्टेंस कितना है, यही तो अननोन है ना हमारे लिए। सिंपली हम कह सकते हैं कि टू आवर्स, इसमें से वन आवर एंड फिफ्टीन मिनट्स हम निकाल देते हैं, पीछे कितने बचते हैं फोर्टी फाइव मिनट्स। तो आप इस तरीके से अननोन फाइंड आउट कर सकते हैं बेस्ड ऑन द पोजीशन, जहां पे दोनों इंटरसेक्ट कर रहे हैं, जहां पे दोनों के टाइम ट्रू है, ठीक है, यानी कि वहां पे हम टाइम नोट करेंगे इंटरसेक्शन पॉइंट पे, ठीक हो गया। ये एक छोटी सी एग्जांपल थी, ठीक है, ये एक चीज़ होगी। सेकेंडली इसी तरीके से आप, अ, कराची से इस्लामाबाद और लाहौर से इस्लामाबाद को इंटरसेक्शन पॉइंट रख सकते हैं। So intersection points are very helpful whenever you are finding an unknown value. और अननोन वैल्यू किस तरीके से पता चलती है, वही माइनस वाला सीन है कि आप जो, अ, नहीं आपको पता उसको नॉन वैल्यू से माइनस कर दें, क्योंकि गोजरा से जब कोई जा रहा है तो वो फैसलाबाद से होके जाएगा through GT road. So this is, uh, something related to the graphical method, जहां पे आप प्लॉट करते हैं, सिर्फ इंटरेक्स-, इंटरसेक्शन देख लेते हैं। इसका मतलब ये हुआ कि ये जो मैंने चीज़ आपको दिखाई है डेस्मोस वाली, अगर आप इसके ऊपर जाएं, कोई भी इक्वेशन प्लॉट करें, you can find an intersection point, और वो इंटरसेक्शन पॉइंट आपको बताएगा कि यार इन दोनों की वैल्यू इन दोनों पे ये है, तो यहाँ पे जो एक्स और वाई की वैल्यू है वो दोनों इक्वेशन के लिए ट्रू है। दैट्स द सोल्यूशन. ठीक हो गया, ये सोल्यूशन आपको पता चल गया। अब आगे मूव करेंगे। आगे मूव करने से पहले पहले ग्राफिकल इक्वेशन को रिजॉल्व करना आसान होता है ग्राफिकल तरीके से, लेकिन अक्सर औकात आपको टूल्स जो हैं वो नहीं मिलते। इस वजह से डेस्मोस जो एक वेबसाइट है ग्राफिक कैलकुलेटर, इसको अपने माइंड में रखें व्हेनेवर यू आर थिंकिंग कि कोई चीज़ लीनियर है, पैरेलल है कि नहीं है, एक दूसरे के ऊपर आके, अ, लीनियर लाइन के अंदर जा रही है कि नहीं जा रही, उसकी बेस पे आप रिजॉल्व कर सकते हैं। समझ आ गई यहाँ तक? समझ आ गया तो लाइक शेयर सब्सक्राइब कर दें। हम फिर आहिस्ता आहिस्ता आगे मूव कर रहे हैं, और आज मैंने थोड़ा ज़्यादा पढ़ाना है, समझ के रखिएगा, छोड़िएगा नहीं, जाइएगा नहीं।